हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है दोस्तों। आज मैं आपके लिए यहाँ पर मैथमेटिकल फिजिक्स मीन्स एमएमपी से एक यहाँ पे टॉपिक लेके आया हूँ, कॉन्सेप्ट। तो आज हम यहाँ पे बात कर रहे हैं यूनिट वेक्टर्स के बारे में, जिसको हम डायरेक्शन वेक्टर भी कहते हैं। और देखो ये जो यूनिट वेक्टर है ना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे इलेक्ट्रोडायनेमिक्स पढ़ते हो तो उसके अंदर आपको electric, magnetic field, Poynting vector ये सब कैलकुलेट करना होता है। तो वहाँ पे हमको यूनिट वेक्टर बताना होता है कि हाँ भाई इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है, इस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है, और ये सब एनर्जी फ्लक्स, ये सब हमको वहाँ पे बताना होता है। इससे पता लगता है कि भाई क्या इंपॉर्टेंस है हमारे यूनिट वेक्टर्स। इसी तरीके से क्लासिकल मैकेनिक्स में अगर आप फोर्स निकाल ले हो, टॉर्क निकाल ले हो, तो इन सब जगह पे आपको यूनिट वेक्टर बताना होता है। और मैथमेटिकल फिजिक्स में तो है ही ये टॉपिक, ठीक है। तो इसी के रिगार्डिंग आज हम बात करेंगे कि यूनिट वेक्टर एक्चुअल में, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यूनिट वेक्टर जो होता है वो हमारा एक डायरेक्शनल वेक्टर भी है, मतलब ये किसी वेक्टर की डायरेक्शन को बताता है, ठीक है। और उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि वेक्टर क्या होता है, ठीक है। तो तभी हम यूनिट वेक्टर के बारे में भी बात करेंगे। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये हमारा यूनिट वेक्टर फॉर्मूला है, ठीक है। तो इसमें मैंने बताया है कि जो वेक्टर्स होते हैं, vectors have both magnitude and direction, ठीक है। तो जो वेक्टर्स होते हैं इनके पास मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शंस भी होती है, और इसको रिप्रेजेंट करने का जो तरीका होता है वो होता है एक एरो। मतलब मैं किसी भी वेक्टर को, जैसे मेरे को एक वेक्टर बताना है तो मेरे पास वेक्टर का ये टेल होगा जिसको मैं ए बोलता हूँ, और ये ये सॉरी ये हेड है और ये टेल है, ठीक है। तो इससे हमारे पास एक वेक्टर रिप्रेजेंट होता है, और जो इस वेक्टर की लेंथ है, मतलब जो इस एरो की लेंथ है, इसी को हम क्या बोलते हैं, इसका मैग्नीट्यूड। ये क्या होता है, इसका मैग्नीट्यूड, यानी कि length of the vector is equal to magnitude, ठीक है। अब बात आती है कि यूनिट वेक्टर क्या होता है। सपोज करो यूनिट वेक्टर का मतलब है कि उस एरो की जो लेंथ है वो हमारी वन होनी चाहिए, मतलब उस वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड है इक्वल टू वन। सपोज करो मेरे पास एक वेक्टर है, ठीक है, यानी कि यूनिट वेक्टर का जो मतलब है वो सिंपल सा यह है कि मैग्नीट्यूड इक्वल टू वन।
मीन्स उसका जो मैग्नीट्यूड है वो आपका इक्वल टू वन होना चाहिए, ठीक है। तो अगर मैग्नीट्यूड इक्वल टू वन है तो वो हमारा यूनिट वेक्टर है। तो यहाँ पे देखते हैं कि A cap denotes a unit vector. If we want to change any vector in unit vector to divided it by a vector's magnitude. अब सपोज करो कि कोई वेक्टर मेरे पास यूनिट वेक्टर नहीं है, लेकिन अगर मैं उसको एक यूनिट वेक्टर बनाऊं तो मैं कैसे बना सकता हूं? मैं उस वेक्टर को उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दूंगा तो वो एक यूनिट वेक्टर बन जाएगा। जैसे सपोज करो मेरे पास एक वेक्टर v है, ठीक है, यह हमने यहाँ पे ले रखा है, ये मेरे पास आप देख सकते हो एक वेक्टर मेरे पास ये a है, ठीक है, ये हमारे पास एक वेक्टर a है। अब अगर इसको यूनिट वेक्टर बनाना है तो मैंने इसका मैग्नीट्यूड लिया, ये मेरे पास क्या है, इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड है, और इस वेक्टर को मैंने इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दिया तो ये क्या बन गया है मेरा, ये बन चुका है यूनिट वेक्टर्स, ठीक है। तो ये यूनिट वेक्टर है। अब इसके ऊपर बेस एक क्वेश्चन हम यहाँ पे समझ लेते हैं। तो आप क्वेश्चन देख सकते हो कि मेरे पास एक वेक्टर P है, ये मेरे पास एक वेक्टर P है, इसका मेरे को यूनिट वेक्टर कैलकुलेट करना है। तो हम क्या करेंगे, तो आप देख सकते हो अगर इसका हमको यूनिट वेक्टर, तो ये हमारे पास वेक्टर P है जो कि है twelve i cap minus three j cap और माइनस का फोर के कैप, ठीक है। अब इसका यहाँ पे हम इस वेक्टर का हम यहाँ पे यूनिट वेक्टर कैलकुलेट मैग्नीट्यूड निकालेंगे। तो मैग्नीट्यूड क्या बन जाएगा, under root one forty four plus nine plus sixteen is equal to one hundred sixty nine means thirty. तो ये इसका मैग्नीट्यूड है, आप देख सकते हैं इसका मैग्नीट्यूड ये है। अब इसका जो यूनिट वेक्टर होगा, यूनिट वेक्टर क्या होगा, मैं अपने वेक्टर P को के मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दूँ, ये हो जाएगा twelve i cap minus three j cap minus four k cap divided by, तो ये हमने निकाल लिया है इसका मैग्नीट्यूड। तो आप देख सकते हैं पूरी की पूरी कैलकुलेशंस मैंने यहाँ पे कर रखी है। तो ये हमारा मोड P है, अगर आप देखेंगे ध्यान से तो ये हमने इसका मैग्नीट्यूड निकाला, इसका मैग्नीट्यूड कितना आया है थर्टीन। उसके बाद मैंने इसको इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो आप देख सकते हैं ये हमारे पास निकल के आया है इस, तो इसी को हम बोलते हैं यूनिट वेक्टर, ठीक है दोस्तों। तो ये था हमारा आज का क्वेश्चन, एक मतलब कॉन्सेप्ट कि यूनिट वेक्टर क्या होते हैं और इसके ऊपर बेस्ड एक क्वेश्चन, ठीक है। तो इसके थ्रू हम यहाँ पे अपने किसी भी वेक्टर की डायरेक्शंस को कैलकुलेट कर सकते हैं। और एक बार फिर बता रहा हूँ, यूनिट वेक्टर को ही हम डायरेक्शन वेक्टर भी बोलते हैं, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं किसी दूसरे अनदर वीडियो में, बाय।